नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं TNP News और मैं हूं आपके साथ सृष्टि बैथानी। आइए एक नजर डालते हैं बुलेटिन पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महाराष्ट्र यात्रा पर निकलेंगे। पीएम की यात्रा को लेकर मुंबई पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए हैं। बता दें, मुंबई पुलिस ने अपने 4500 कर्मियों को पश्चिमी उपनगरों में तैनात कर दिया है, जहां मुंबई पुलिस ने पीएम की यात्रा से पहले एसआरपीएफ की चार इकाइयों और दंगा विरोधी दस्ते और रैपिड एक्शन फोर्स की एक इकाई को तैनाती के लिए घोषणा कर दी है। वहीं मुंबई पुलिस ने कहा कि अधिकार क्षेत्र में कोई drone, paraglider, remote control microlight विमान उड़ान गतिविधियों की अनुमति नहीं होगी। भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के बाद कांग्रेस हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा शुरू करने जा रही है। इसके साथ ही 2023 में होने वाले चुनाव की तैयारी भी जोरों शोरों से हो चुकी है शुरू हो चुकी है। वहीं छत्तीसगढ़ में कांग्रेस हाथ से हाथ जोड़ो अभियान में नब्बे हजार किलोमीटर की यात्रा तय करेगी, जहां हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के लिए ऐसे 20 चेहरों को जिम्मेदारी दी गई है जो 2018 में मंत्री रहते हुए कांग्रेस के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभा चुके हैं। वहीं भारतीय कुश्ती में अचानक तूफान खड़ा हो गया है। विनेश फोगाट, बजरंग पूनिया समेत करीब 30 पहलवान भारतीय कुश्ती संघ के खिलाफ दिल्ली के जंतर मंतर पर धरने पर बैठ गए हैं। संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह और कई कोच के खिलाफ यौन शोषण के आरोप लगे हैं। इसके बाद दोनों तरफ से आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया। अब खेल मंत्रालय ने इस मामले में भारतीय कुश्ती संघ से जवाब मांगा है। वहीं महाराष्ट्र से सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां मुंबई गोवा के नेशनल हाईवे के मान गांव इलाके में भीषण दुर्घटना हो गई, जिसमें नौ लोगों की मौत की खबर सामने आई है। कहा जा रहा है इसमें चार महिला महिलाएं और पांच पुरुष शामिल है। वहीं एक चार साल की मासूम गंभीर रूप से घायल हुआ है। वहीं ये हादसा इको और ट्रक की आमने सामने की टक्कर के चलते हुआ, जहां दुर्घटना की खबर मिलते ही गोरेगांव पुलिस स्पॉट पर पहुंची। पुलिस के मुताबिक उल्टी तरफ से आ रही इस ट्रक ने इको कार को टक्कर मार दी, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ है। भारत ने न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन वनडे मैचों की सीरीज के पहले मुकाबले में रोमांचक जीत हासिल की है। भारत ने 12 रन से मैच को जीतकर सीरीज में एक शून्य की बढ़त हासिल कर ली है। वहीं टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में 8 विकेट पर तीन सौ उनचालीस रन बनाए थे। जवाब में न्यूजीलैंड की टीम उनचास दशमलव दो ओवर में तीन सौ सैंतीस रनों पर ऑल आउट हो गई। वहीं भारत ने न्यूजीलैंड को तीन वनडे मैचों की सीरीज से पहले के पहले मुकाबले में 12 रन से हरा दिया। शुभ शुभमन गिल के शानदार दोहरे शतक की बदौलत टीम इंडिया जीत हासिल करने में कामयाब रही। वहीं गिल ने 208 रनों की शानदार पारी खेली। वहीं जवाब में न्यूजीलैंड की टीम तीन सौ सैंतीस रनों पर सिमट गई। अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए TNP News.